राजस्थान में जल्द ही विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं। इसके पहले नेता और विधायक लगातार अलग अलग क्षेत्र का दौरा कर खुद की पार्टियों को जिताने के दाव पेच में लगे हैं और एक दूसरे पर जमकर बयानबाजी कर रहे हैं। हालांकि अब यही नेता अपने विरोधी गुट के नेताओं के अलावा सरकारी कर्मचारियों से भी बदतमीजी में बात करने से नहीं कतरा रहे हैं। ऐसा ही एक मामला राजस्थान के जोधपुर जिले से सामने आया है, जहां के ओसियां इलाके में विधायक divya maderna ने राजस्थान पुलिस के लिए कहा है कि तुम लोगों ने चूड़ियां पहन रखी है जो मुझ पर हमला करने वाले आरोपियों को नहीं पकड़ पाई। दरअसल divya maderna अपने विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर थी, लेकिन जोधपुर में hanuman beniwal की सभा के चलते दिव्या को जाब्ता कम दिया गया, जिसके चलते गुस्से में आकर दिव्या ने यह पूरी बात कही। दिव्या ने कहा कि मुझ पर भोपालगढ़ में हमला हुआ था, बदमाशों ने मेरी गाड़ी को चारों तरफ से घेर लिया था। हालांकि आगे और पीछे पुलिस की गाड़ियां थी, लेकिन तीन दिन पहले कहा गया कि मुझ पर हमला होगा और मैं जैसे तैसे वहां से निकली नहीं तो आज अस्पताल में होती। मेरे पर हुए हमले का आज तक एक भी आरोपी नहीं पकड़ा गया है। ऐसी कौन सी चूड़ियां हैं जो राजस्थान पुलिस में पहन रखी है? इसका जवाब तो बाद में देना होगा। आपको बता दें कि विधायक divya maderna को सरकार के निर्देश पर वाई श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की गई है। divya maderna अक्सर अपने बयानों को लेकर चर्चा में ही रहती है। बीते साल वह अपने इलाके में सरकारी कर्मचारी के लापरवाही पूर्वक काम करने के खिलाफ धरने पर भी बैठी थी। राजस्थान में अब विधानसभा चुनाव का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। आचार संहिता लगने के साथ ही राजस्थान में चुनावी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। हालांकि अभी तक राजस्थान में मुख्य दोनों पार्टी कांग्रेस और बीजेपी ने अपनी टिकट जारी नहीं की हो, लेकिन नेताओं ने तो पिछले एक महीने से ही अपना प्रचार करना शुरू कर दिया। इस प्रचार में जहां वह अनोखे तरीके से कार्यकर्ताओं से स्वागत तो करवा ही रहे हैं, वहीं अब यही नेता एक दूसरे पर आरोप लगाने में बिल्कुल भी पीछे नहीं है रहे हैं। यहां तक कि hanuman beniwal ने तो जोधपुर में divya maderna पर तंज कसते हुए एक ऐसा बयान दिया है जिसके बाद राजस्थान में बारह साल पुराना सीडी कांड एक बार फिर चर्चा में आ चुका है। जोधपुर में बयान देते हुए hanuman beniwal ने कहा कि यहाँ की सीडी दिल्ली तक फेमस है, मैं भी यहाँ से सीडी लेकर जाऊंगा। बेनीवाल ने यहाँ तक कह दिया कि जो लोग खुद का अस्तित्व बचाने के लिए मेरे सामने गिर गिर रहे थे, वही आज मेरे सामने बड़ी डींगे हाँक रहे हैं।
वहीं इस मामले पर विधायक divya maderna ने भी अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि hanuman beniwal जी अभी आपकी बेटी बच्ची है, जब वह 20 साल की हो जाएगी तब आपकी ओछी और असभ्य भाषा सुनेगी तो उस पर क्या बीतेगी। बेनीवाल कहते हैं कि ओसियां से गंदगी हटाएंगे, लेकिन मैं तो समाज की बेटी हूं और वह समाज की बेटी को गंदगी बोल रहे हैं। आपको बता दें कि राजस्थान में जब भी सीडी कांड की बात आती है तो जोधपुर का नाम चर्चा नहीं रहता है, जहां पर भंवरी नाम की एक महिला चिकित्साकर्मी को कई नेताओं ने अपनी हवस का शिकार बनाया। इसके बाद भंवरी देवी को मार दिया गया। हालांकि मामले में गिरफ्तारी हुई, लेकिन ज्यादातर आरोपी फरार हो गए।